सोलन में समाजिक नियाए एवं अधिकारी दाता सेकारिता मंत्री डॉक्रर राजीव सैजल ने प्रेस वारता की अधिक्षता करते हुए कहा कि सोलन जिले का समगर एवं चौमुखी वीकास करना और जिले को आधर्श बनाना उनकी प्राइथ मिता रहेगी उन्होंने कहा कि सोलन जिले में सटकों का सुधार एवं गाउं-गाउं को संपर्क मार्ग से जोना और कानून एवं व्यवस्ता की स्थिती में सुधार लाना उनका लक्षे रहेगा सोलन में सामाजिक नियाए एवं अधिकारिता तथा सहकारिता मंत्री डॉक्टर राजीव सेजल ने प्रेस वारता की अधिक्स्ता करते हुए कहा कि सोलन जिले का समगर एवं चहुमुखी विकास करना और जिले को आदर्स बनाना उनकी प्रात्मिक्ता रहेगी उन्होंने कहा कि सोलन जिले में सडकों का सुधार एवं गौंगौं को संपर्क मार्ग से जोड़ना और कानून एवं व्यवस्ता की स्थिती में सुधार लाना उनका लक्षे रहेगा इस मौके पर सामाजिक नियाए एवं अधिकारिता तथा सहकारिता मंत्री डॉक्टर राजिल सेजल ने कहा कि उनकी प्रात्मिक्ता बियाईपी कल्चर को खतम करना है उन्होंने कहा कि मंत्रियों के साथ तैनात पाइलेट पुलिस का उपयोग अब कानून व्यवस्ता सुधारने में किया जाएगा मंत्रियों के स्वागत के लिए बच्चों को कतार में खड़ा करना और साथ में फूल मालाएं और पुस्प गुच वेंट करने में पूर्ण तै रोक लगाई जाएगी जिस तरह देश के परधान मंत्री ने वी आईपी कल्चर को खतम करने की मुहीम चलाई है उस मुहीम को सफल बनाने का हर समभ़ प्रयास किया जाएगा जैसे बुके पकड़ाने के लिए मालाएं देने के लिए शौल और टोपी का कल्चर जिस परकार से तो ये सब समाप्त होना चाहिए मंत्री के आगे जो है पालेट दोड़ रही है क्यों पालेट दोड़े मंत्री के आगे उसमें पांच पुलिस विभा की लोग बैट करके वे कानून-ववस्था को ने का काम करें वो वी आईपी स्वागत के लिए इस प्रकार से खड़ा होना है तो इस सब को मैं समाप्त करूँगा और मैंने तो अपने पूर्व के जो मेरे दो कारेकाल रहें उसमें भी मैंने जो है इसको लेकर के कदम उठाएं, मालाएं हमने बंद कर दी थी बच्चों का कतारों में खड़ा होना हमने बंद कर दिया था, शौल टोपी हमने बंद कर दी तो इसको और भी ज़्यादा जो है इसको हम इसमें सुधार लाएं ब्यूरो रिपोर्ट के चैनल सोलन